नमस्कार दोस्तों, welcome to HomePlan4u. आज हम जो PLAN डिस्कस करेंगे उसका साइज है 23 feet into 29 feet, यानी कि आपका 667 Square feet, Square feet. और इसमें होगा आपका टू BHK, टू BHK होगा और इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाएगा आपका 8.5 लाख, फाइव लाख हो जाएगा, यानी कि आपका एट लाख फिफ्टी थाउजेंड हो जाएगा। इसमें जो होगा आपका ये हो जाएगा मेन गेट, यहाँ पर हो जाएगा आपका एक लिविंग स्पेस, यहाँ पर हो जाएगा आपका स्टेयर, ये हो जाएगा आपका एक डाइनिंग स्पेस, यहाँ पर हो जाएगा आपका किचन, यहाँ पर आपको मिल जाता है एक कॉमन टॉयलेट। और ये हो गया आपका पहला Bedroom, ये हो गया आपका दूसरा Bedroom. रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि आपको सब कुछ मालूम चल जाए। मैं आगे इसका डिटेल एस्टिमेट, इसका डिटेल साइज और इसका इंटीरियर भी देखूंगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा दोस्तों, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। ऐसे हो जाए आपका 23 feet और ऐसे हो जाए आपका 29 feet. ये PLAN भी जो है आप ही कमेंट किए थे, आप भी चेक कर लेना, आप जो भी कमेंट किए थे आपका PLAN ये हो गया है। प्लीज़ दोस्तों हमें ज़रूर सपोर्ट देना, शेयर ज़रूर करना और हमारा चैनल को प्लीज़ दोस्तों Subscribe ज़रूर करना। आप Subscribe नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ दोस्तों Subscribe ज़रूर करना। ये हो गया आपका 23 feet का, जो कि 29 इंटू 23 feet का फुल व्यू। अभी हम देखेंगे आज का जो PLAN है टू BHK का, उसका इंटीरियर। हम इंटीरियर में देखते हैं कि आप घर बनाने के बाद क्या-क्या कहाँ पर प्लेस कर सकते हैं, एक ओवरऑल व्यू देते हैं। ऐसे तो आपके हिसाब से आप इंटीरियर डिजाइन करेंगे, आप घर बनाने के बाद क्या-क्या इंटीरियर करेंगे, आपको कैसे अच्छा लगेगा ऐसे आप करते हैं। हम एक स्पेस मैनेजमेंट देते हैं। ये जो आपका हो जाएगा मेन गेट, मेन गेट के सामने जो लिविंग है यहाँ पर हम एक सोफ़ा दिए हैं जो कि आपका five feet sorry five seater का हो जाएगा और यहाँ पर भी एक हो जाएगा। जो आपका स्टेयर है, स्टेयर का ऑफ ऐसे हो जाएगा और आप ऐसे होके यहाँ पर होके ऐसे लैंडिंग कर देंगे। जो आपका यहाँ पर किचन मिल जाता है, ये होएगा आपका किचन का स्लैब। स्लैब का इसी कॉर्नर पे हम दिए एक सिंक और स्लैब के ऊपर हम दिए एक स्टोव और इसी कॉर्नर पे हम फ्रिज रखे हैं। जो आपका किचन के सामने ही हो जाएगा आपका डाइनिंग स्पेस। हम यहाँ पर एक 4 सीटर का डाइनिंग टेबल दिए हैं। जो यहाँ पर आपको एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है। कॉमन टॉयलेट पर हम आउटर वॉल पर दिए हैं कमोड और डोर का राइट साइड कॉर्नर पे जो आपका यहाँ पर एक दिए हैं आपका वॉश बेसिन और डोर के सामने दिए हैं आपका शावर। जो आपका पहला Bedroom यहाँ पर मिल जाता है। हम इसी कॉर्नर पे दिए हैं एक मिरर यूनिट और यहाँ पर दिए हैं आपका एक बेड और डोर का राइट साइड कॉर्नर पे हम दिए हैं आपका एक वार्डरोब। जो आपका दूसरा Bedroom है, दूसरा Bedroom पर हम डोर के सामने यहाँ पर दिए एक मिरर यूनिट और इसी कॉर्नर पर हम दिए एक बेड और डोर का लेफ्ट साइड पर हम दिए एक वार्डरोब। प्लीज़ दोस्तों चैनल को Subscribe करना ना भूले। मैं इसी चैनल पे आपके कमेंट के साइज के हिसाब से वीडियो अपलोड करता हूँ। bell icon को प्रेस कर दे क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए और हमें ज़रूर सपोर्ट दे। और दोस्तों एक बात बोलता हूँ कि आप कमेंट करते हैं बट Plan आपको मिलने के बाद कुछ नहीं बोलते। प्लीज़ दोस्तों फीडबैक ज़रूर दीजिए आपको Plan कैसा लगा। और प्लीज़ दोस्तों आपको Plan मिला है ना ऐसे ये तो ज़रूर बताए। प्लीज़ दोस्तों ये भी नहीं बताते, मैं बहुत सारा Plan ऑलरेडी दे चुका हूँ लेकिन आपको मिला या नहीं वो भी कमेंट नहीं करते। प्लीज़ दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिए। ये हो गया आपका इंटीरियर का फुल व्यू। हम आगे इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट भी देखेंगे, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अभी हम डिस्कस करेंगे आज का जो 23 three into twenty nine feet का House Plan है उसका डिटेल साइज। ये हो जाए आपका मेन गेट, मेन गेट हो जाएगा आपका 4 फीट का। जो आपको लिविंग स्पेस यहाँ पर मिल जाता है उसका लेंथ हो जाएगा आपका यहीं से यहीं तक हो जाएगा आपका 11 फीट 4 इंच एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका 9 फीट 8 इंच। जो यहाँ पर लिविंग स्पेस पर जो ये विंडोज है ये हो जाएगा आपका 3 फीट का विंडोज। जो आपको यहाँ पर स्टेयर मिल जाता है उसका लेंथ हो जाएगा आपका 10 फीट एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका 6 फीट 8 इंच। जो यहाँ पर आपका स्टेयर का जो राइजर है वो हो गया आपका 7 इंचेस का और जो स्ट्रेड है उसका वो है आपका 10 इंचेस का। और जो यहाँ पर हम विंडोज़ दिए हैं ये दिए हैं आपका 3 फीट का विंडोज। और आपको जो आपका यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है उसका लेंथ है आपका 5 फीट 10 इंच एंड इसका विड्थ है आपका 5 फीट। जो यहाँ पर हम वेंटिलेशन के लिए हम दिए हैं ये 2 फीट का हो जाएगा। और जो टॉयलेट पर डोर दिए हैं ये हो जाएगा आपका 30 इंचेस का। और जो डोर का हाइट हो जाएगा आपका 7 फीट। जो आपका किचन है किचन का लेंथ हो जाएगा आपका 8 फीट एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका 6 फीट 4 इंच। जो किचन पर हम स्लैब दिए हैं ये स्लैब ये हो जाएगा आपका 25 इंचेस का। और जो स्लैब का हाइट हो जाएगा आपका 32 इंचेस। और जो आपका ये विंडोज हो जाएगा ये हो जाएगा आपका 3 फीट का विंडोज। और जो आपका किचन पर हम डोर दिए हैं ये हो जाएगा आपका 42 इंचेस का और इसका जो हाइट हो जाएगा 7 फीट। जो आपका किचन के सामने ही जो आपका डाइनिंग स्पेस मिल जाता है उसका लेंथ है आपका यहीं से यहीं तक हो जाएगा आपका 8 फीट एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका यहीं से यहीं तक हो जाएगा आपका 7 फीट 6 इंच। जो आपका पहला Bedroom आपको मिल जाता है उसका लेंथ है आपका 11 फीट का एंड इसका विड्थ हो जाएगा आपका 10 फीट। जो ये विंडोज है ये हो जाएगा आपका 3 फीट का और ये विंडोज भी हो जाएगा आपका 3 फीट का। प्लीज़ दोस्तों जो विंडोज़ देंगे ये आप जहाँ पर ओपन स्पेस होगा यहाँ पर विंडोज़ दीजिएगा क्योंकि वेंटिलेशन के लिए अच्छा हो जाता है। जितना विंडोज़ देंगे इतना ही अच्छा है दोस्तों। हम यहाँ पर ओपन स्पेस है दोनों साइड इसलिए दो ठो विंडोज़ दिए हैं। जो यहाँ पर पहला Bedroom पर जो आपका डोर मिल जाता है ये है आपका 42 इंचेस का और इसका जो हाइट है वो हो जाएगा आपका 7 फीट। जो आपका दूसरा Bedroom है उसका लेंथ है आपका 11 फीट का एंड विड्थ है आपका 10 फीट 6 इंच है का। जो यहाँ पर आपका जो एक विंडोज मिल जाता है, ये थ्री फीट का, और जो ये विंडोज है ये भी आपका थ्री फीट का। जो यहाँ पर डोर मिल जाता है ये फोर्टी टू इंचेस का डोर है और इसका हाइट है आपका सेवन फीट। जो हम ये जो वाल थिकनेस लिए हैं जो कि स्टैंडर्ड साइज, ये वाल, ये वाल, ये वाल, सभी वाल लिए हैं हम टेन इंचेस का। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर ज़रूर करें क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए। कमेंट करके ये बताएं कि आपको PLAN कैसा लगा और आपको कौन सा साइज का PLAN चाहिए, और ज़रूर दिए दोस्तों फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। ये हो गया आपका डिटेल साइज का फुल व्यू। प्लीज़ दोस्तों रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और फीडबैक ज़रूर दे दोस्तों। हम आगे इसका डिटेल एस्टिमेट डिस्कस करेंगे। अभी हम देखेंगे आज का जो PLAN है उसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका five lakh fifty two thousand five hundred, labour charge हो जाएगा आपका two lakh twelve thousand five hundred, engineer charge हो जाएगा आपका एट्टी फाइव थाउजेंड। प्लीज़ दोस्तों हमारा Channel HomePlan4u को जरूर सब्सक्राइब करें और यहाँ पर जो bell icon होगा यहाँ पर प्रेस कर दे, क्योंकि ये जो प्रेस कर देने से मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आपको वीडियो मिस मत करना। ये हो जाएगा आपका। और जो इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा आपका सीमेंट का कॉस्ट हो जाएगा ninety three thousand five hundred, sand का कॉस्ट हो जाएगा आपका थर्टी फोर थाउजेंड, एग्रीगेट का कॉस्ट हो जाएगा आपका forty two thousand five hundred, steel का हो जाएगा आपका one lakh twenty seven thousand five hundred, bricks का हो जाएगा आपका fifty nine thousand five hundred, tiles के लिए हो जाएगा आपका मटेरियल का cost thirty four thousand, plumbing work के लिए हो जाएगा आपका twenty five thousand five hundred, electrical के लिए आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा twenty five thousand five hundred, sanitary purpose work के लिए हो जाएगा आपका twenty one thousand two hundred fifty, door windows के लिए हो जाएगा आपका twenty five thousand five hundred, painting work के लिए हो जाएगा आपका thirty eight thousand two hundred fifty, extra work के लिए इसे ज़्यादा रखेगा सेफ्टी पर्पज़ के लिए हम रखे हैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और टोटल मिलाकर आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाता है एट लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये हो गया आपका एस्टिमेट का फुल व्यू। प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें वीडियो को और वीडियो को ज़रूर शेयर करें। ये हो गया आपका एस्टिमेट का फुल व्यू। आज का जो PLAN है आपको इसका पीडीएफ इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नया वीडियो पे। Thank you दोस्तों।